अब हम आते हैं राज्य विधान मंडल की शक्तियाँ एवं कार्य। विधान मंडल की शक्तियाँ व कार्य, जिसका हिस्सा है राज्यपाल, विधानसभा और विधान परिषद, जहाँ विधान परिषद हैं। विधानमंडल जो है, जैसे केंद्र में संसद विधायिका का मुख्य अंग है, बल्कि विधायिका के अंतर्गत संसद का जो कार्य है, विधानमंडल का राज्य की विधायिका में वही कार्य है। अर्थात मुख्य कार्य विधि निर्माण, कानून का निर्माण। और विधि निर्माण में दोनों सदन या जहाँ एक सदन हो, वो भाग लेते हैं और कानून बनाने की प्रक्रिया को संवैधानिक दृष्टि से निपटाते हैं। इनके मुख्य कार्यों पर यदि बात करें तो पहला कार्य है व्यवस्थापिका संबंधी शक्तियाँ, वही जो लोकसभा की हों। कानून के निर्माण क्षेत्र में विधानसभा, विधान परिषद से अधिक शक्तिशाली, लोकसभा राज्यसभा से ज़्यादा शक्तिशाली। विधानसभा जो है वो किस विषयों पे कानून बनाती है? राज्य लोकसभा किन विषयों पे कानून बनाती है? लोकसभा यूनियन लिस्ट पर कानून बनाती है, केंद्रीय सूची पे के विषयों पर कानून बना सकती है। उसी प्रकार विधानसभा राज्य सूची पर कानून बना सकती है। विधानसभा स्टेट लिस्ट के अंतर्गत दिए गए विषयों पर कानून बना सकती है। विधानसभा द्वारा जो भी कानून बनाए जाते हैं और संसद द्वारा जो कानून बनाए जा सकते हैं, उसमें कहीं विरोध हुआ तो विधानसभा का कानून निरस्त माना जाएगा। ये बात याद रखें। विधानसभा द्वारा बनाए गए कानून और संसद द्वारा बनाए गए कानून में विरोध होने की स्थिति में विधानसभा द्वारा बनाए गए कानून निरस्त। विधानसभा द्वारा पास किया गया कोई भी साधारण विधेयक विधान परिषद जहाँ है वह अधिकतम तीन माह तक उसे रख रोक सकती है। राज्यसभा कितने समय तक? लोकसभा के प्रस्तावों को कितने समय तक? साधारण प्रस्तावों को छह माह। लेकिन विधान परिषद जहाँ भी है वह तीन माह के लिए अधिकतम ऐसे प्रस्तावों को, साधारण प्रस्तावों को रोक सकती है। अंततः विधानसभा का निर्णय ही अंतिम होगा, जैसे केंद्र में लोकसभा का निर्णय। व्यवस्थापिका संबंधी शक्तियों के बाद दूसरी शक्ति है कार्यपालिका संबंधी शक्ति।
मंत्रिपरिषद पर पूरा नियंत्रण जैसे लोकसभा का, ऐसे विधानसभा का राज्य की मंत्रिपरिषद पर नियंत्रण। राज्य की कार्यपालिका विधानसभा के प्रति उत्तरदायी, जैसे केंद्र की कार्यपालिका लोकसभा के प्रति उत्तरदायी, राज्यसभा के प्रति नहीं। ये बात बहुत महत्वपूर्ण है समझने की, और इसको मैं बारंबार इसीलिए कह रहा हूं। याद रखेंगे, उत्तरदायित्व लोकसभा के प्रति है, राज्य में उत्तरदायित्व विधानसभा के प्रति है, क्योंकि विधानसभा के सदस्य जनता द्वारा चुने जाते हैं जो सर्वोच्च हैं, तो उत्तरदायित्व भी जनता के प्रति है। और इसलिए जब तक विधानसभा का विश्वास है तब तक कार्यपालिका कार्यरत है, तब तक मंत्रिपरिषद कार्यरत रहेगी। जिस दिन विधानसभा ने विश्वास खो दिया, जिस दिन विधानसभा ने अपना आ, आ, विश्वास विधानसभा में मंत्रिपरिषद के खिलाफ व्यक्त कर दिया, इसका मतलब अविश्वास प्रस्ताव का पारित होना। और अविश्वास प्रस्ताव जब पारित होता है तो क्या होता है? मंत्रिपरिषद को इस्तीफा देना होता है, मंत्रिपरिषद अपदस्थ हो जाती है। इसके अतिरिक्त विधानसभा के सदस्य जो हैं वे प्रश्न पूछ सकते हैं, स्थगन प्रस्ताव ला सकते हैं, निंदा प्रस्ताव ला सकते हैं, सरकारी नीतियों की आलोचना कर सकते हैं, सरकारी आंकड़े, सरकारी डेटा या जो भी आ, सरकारी जानकारियां हैं उसके बारे में सरकार से सवाल जवाब कर सकते हैं। और ऐसा करते हुए विधानसभा के सदस्य मंत्रिपरिषद पर या कार्यपालिका पर पूरा नियंत्रण रखते हैं, वैसे ही जैसे कि लोकसभा नियंत्रण रखता है केंद्र की कार्यपालिका पर। तीसरी शक्ति है वित्तीय शक्ति, बिल्कुल वैसी ही जैसी कि केंद्र में है। कोई भी वित्त विधेयक विधानसभा में ही पहले प्रस्तावित होगा, विधान परिषद में नहीं। विधानसभा से वो पारित होता है तो कहाँ जाएगा? विधान परिषद को जाएगा, जहां विधान परिषद है, अन्यथा वह सीधा राज्यपाल के पास जाता है। विधान परिषद विधेयक को कितने दिन रख सकता है यदि चाहे तो? वित्त विधेयक को वह अधिकतम चौदह दिन रख सकता है, उस पर कुछ सुझाव भेज सकता है, लेकिन विधानसभा के लिए यह बाध्यता नहीं है कि वह वित्त विधेयक के मामले में विधान परिषद के सुझावों को लागू करे, स्वीकार करे, बाध्य नहीं है। और ऐसी स्थिति में वह चाहे तो उसी वित्त विधेयक को पुनः पारित करके उसे पारित करवा सकती है। अन्यथा उस विधेयक को उसी रूप में पारित माना जाएगा जिस रूप में मूलतः विधानसभा ने उसे विधान परिषद को भेजा था। दूसरे शब्दों में, विधान परिषद के सुझावों को मानना न मानना विधानसभा की इच्छा पर है, जैसा कि राज्यसभा के सुझावों को मानना न मानना लोकसभा की इच्छा पर है। तो इस प्रकार हम देख रहे हैं कि वित्त संबंधी शक्तियों में विधानसभा का स्थान वही है, कार्यपालिका संबंधी शक्तियों में विधानसभा का स्थान वही है, व्यवस्थापिका संबंधी शक्तियों में विधानसभा का स्थान वही है जो केंद्र में लोकसभा का है। विधानसभा के शक्तियों या पावर्स में अंतिम जो शक्ति जिसका जिक्र हमको करना है वह है अन्य शक्तियाँ। यानी ऊपर जो शक्तियाँ बताई गई हैं वो उसकी मुख्य रूप से थी, लेकिन उसके अलावा कुछ अन्य और भी हैं, जैसे राष्ट्रपति और संसद के बारे में बात करते करते मैंने लोकसभा के बारे में बताया था कि उसकी कुछ अन्य शक्तियाँ। तो यहाँ पे विधानसभा की अन्य शक्तियों में उसके निर्वाचन में भाग लेने की शक्ति, अर्थात राष्ट्रपति के निर्वाचन में विधानसभा के सदस्यों की अहम भूमिका होती है, जैसा हमने राष्ट्रपति के संबंध में अध्ययन करते हुए समझा था। तो विधानसभा का एक महत्वपूर्ण दायित्व है राष्ट्रपति के चुनाव में मतदान करना, निर्वाचन में भाग लेना। उसके अलावा संविधान के कुछ अनुच्छेदों में संशोधन की यदि बात आती है, संशोधनों की बात, तो भारतीय संघ के कम से कम आधे से ज़्यादा राज्यों की विधानसभाएँ अपनी सहमति दें, तभी जाकर संशोधन स्वीकार होगा। आखिर ऐसा क्यों? राज्यों की सहमति, वह भी आधे से ज़्यादा राज्यों की, क्यों जरूरत है? जरूरत केवल इसलिए है कि भारत जो है वो संघवाद है और संघ में राज्य बहुत महत्वपूर्ण होते हैं, इसलिए संवैधानिक संशोधन यदि कुछ होगा तो कम से कम आधे राज्यों की विधानसभा, और जहां विधान परिषद है वहां हम उसे विधानमंडल कह दें, आधे राज्यों की सहमति मिलने के बाद ही वह संशोधन पारित होता है। इस प्रकार विधानसभा की शक्तियों के तहत हमने इसको समझा। अब हम आते हैं राज्य के विधानमंडल के उस अंग के अध्ययन के लिए जो मात्र छह या सात राज्यों में है, सात राज्यों में, विधान परिषद, जो एक तरीके से यदि हम तुलना करें तो केंद्र में संसद का जो अपर हाउस है, राज्यसभा, वैसे ही राज्य में जो अपर हाउस है वह है विधान परिषद। और मैं बार बार इस बात को कह दोहराऊंगा कि विधान परिषद मात्र छह राज्यों में है, सात राज्यों में है, छत्तीसगढ़ में नहीं है। तो विधान परिषद चूंकि सात राज्यों में है, वह विधानमंडल का हिस्सा है उन राज्यों में, हमें उसके बारे में भी जानना जरूरी है। जैसे राज्यसभा उच्च सदन होता है केंद्र में, ऐसे ही विधान परिषद भी उच्च सदन। जैसे राज्यसभा लोकसभा की तुलना में कम शक्तिशाली, ऐसे ही विधान परिषद भी विधानसभा की तुलना में कम शक्तिशाली। जैसे राज्यसभा का चुनाव परोक्ष ना होकर के, प्रत्यक्ष ना होकर के परोक्ष होता है, ऐसे ही विधान परिषद का चुनाव भी ऐसे ही होता है। कुल मिलाकर हमने जो राज्यसभा के बारे में पढ़ा, लगभग सभी बातें विधान परिषद में लागू होती हैं, एक्सेप्ट दो तीन शक्तियों को छोड़कर, के अपवादों को, वे अपवाद हैं। सदस्य संख्या की बात करें तो किसी भी राज्य की विधान परिषद के सदस्यों की संख्या उस राज्य के विधानसभा की संख्या के एक बटा तीन से अधिक और 40 से कम नहीं होगी। मैं पुनः दोहरा दूं, विधान परिषद की संख्या के संबंध में नियम यह है कि उस राज्य में जहां ये विधान परिषद प्रस्तावित है, वहां विधानसभा के सदस्यों की एक बटा तीन संख्या से अधिक होना चाहिए, लेकिन उसके साथ ही न्यूनतम 40 होना चाहिए। ऐसे ही मैंने कुछ देर पूर्व आपको बताया था कि विधानसभा में न्यूनतम संख्या 60 होनी चाहिए, लेकिन चार राज्य ऐसे हैं, बहुत छोटे राज्य, जहां पे संख्या 40 है। ये अपवाद है, अदरवाइज अन्यथा संवैधानिक दृष्टि से, संवैधानिक रूप से 60 की संख्या को न्यूनतम माना गया है। जिन सात राज्यों में सदन है, जिसे हम उच्च सदन कहते हैं, वह है बिहार, जहां 75 सीटें हैं, कर्नाटक तिरसठ सीट, उत्तर प्रदेश निन्यानवे सीट, जम्मू कश्मीर 36, महाराष्ट्र 78, आंध्र प्रदेश 50 और तेलंगाना 40। इस प्रकार उत्तर प्रदेश में यहाँ भी संख्या सबसे ज़्यादा है, क्योंकि न्यूनतम एक तिहाई सदस्यों के बराबर संख्या होनी चाहिए, एक तिहाई विधानसभा के सदस्यों की। उत्तर प्रदेश में विधानसभा के सदस्य कितने हैं? 403। 403 का एक तिहाई यदि हम लेते हैं तो 100 से ज़्यादा होती है, इन्होंने निन्यानवे रखा है।
विधान परिषद के सदस्यों का निर्वाचन कैसे होता है? राज्यपाल द्वारा जो मनोनीत होते हैं उनको छोड़ दिया जाए, राज्यपाल द्वारा जो मनीत मनोनीत होते हैं, जैसे राज्यसभा में राष्ट्रपति द्वारा, इस संख्या को छोड़ दें जो हर राज्य में अलग अलग होगी, तो इनका बाकी सदस्यों का चयन आनुपातिक प्रतिनिधित्व के आधार पर एकल संक्रमणीय प्रणाली के अंतर्गत अप्रत्यक्ष रूप से। आनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमणीय प्रणाली और अप्रत्यक्ष चयन, वही जो राज्यसभा का है। इसके निर्वाचन में कौन-कौन लोग रहते हैं, इसको थोड़ा देख लें। आनुपातिक प्रतिनिधित्व, एकल संक्रमणीय प्रणाली और अप्रत्यक्ष रूप से मतदान करने की पात्रता कौन रखते हैं, अर्थात कौन लोग विधान परिषद के सदस्यों का चुनाव करते हैं। पहला, स्थानीय निकायों के निर्वाचक मंडल द्वारा। विधान परिषद के कुल सदस्य की संख्या, उसमें से एक बटा तीन सदस्यों का चयन स्थानीय निकायों द्वारा होता है। और स्थानीय निकायों से तात्पर्य है नगर निगम, नगर पालिका, जिला परिषद या ऐसी संस्थाएँ जो स्थानीय निकाय कहता है, लोकल एडमिनिस्ट्रेशन के तहत ये सब आते हैं, जो उस शहर को, वहाँ की व्यवस्था को देखते हैं, उस नगर की व्यवस्था को देखते हैं, आदि आदि। तो नगर पालिका, नगर निगम के जो हैं वे लोग एक तिहाई सदस्य चुनते हैं। उसके बाद स्नातक, ग्रेजुएट्स, ग्रेजुएट लोग एक बटा बारह सदस्य निर्वाचित करते हैं और निर्वाचित होते हैं ऐसे लोग जो स्नातक होने के बाद कम से कम तीन वर्ष से उस राज्य में हों। ये स्नातक मतदाता हैं, तीन वर्ष कम से कम। कौन मतदाता, कौन से स्नातक मत कर सकते हैं? वे स्नातक जो तीन वर्ष रहे हों, उस राज्य में रह रहे हों। और ये लोग कितना सदस्य चुनते हैं? एक बटा बारह संख्या। तीसरा, शिक्षकों के द्वारा एक बटा बारह शिक्षकों के द्वारा निर्वाचित करते हैं, जो उस राज्य में माध्यमिक शिक्षाएँ, माध्यमिक स्कूल, उच्चतर माध्यमिक, उच्च शिक्षण संस्थाओं में कम से कम तीन वर्ष से कार्यरत हैं, वे लोग भी मतदाता हैं।
और स्थानीय निकाय एक बटा तीन, उसके बाद स्नातक लोग एक बटा बारह, फिर शिक्षक एक बटा बारह और फिर विधानसभा के सदस्य। ये लोग एक बटा तीन चुनते हैं। विधानसभा के सदस्य एक बटा तीन लोगों का चुनाव करते हैं। विधानसभा के सदस्यों द्वारा विधान परिषद की जितनी सीटें हैं निर्धारित की गई हैं, उसकी एक बटा तीन सीटें विधानसभा के सदस्य, सदस्यों के द्वारा भरी जाती, चुनी जाती हैं। और उसके बाद अंतिम है राज्यपाल द्वारा मनोनीत। विधान परिषद के कुल सदस्य संख्या का एक बटा छः राज्यपाल द्वारा मनोनीत होता है। और ये मनोनयन मनोनयन का आधार साहित्य, संगीत, कला, समाज सेवा, विशेष ज्ञान, विशेष कौशल, खेलकूद आदि आदि। इन क्षेत्रों में जिन्होंने महारत हासिल की है, राज्य को गौरवान्वित किया है, राज्य को नाम दिलाया है अंतर्राष्ट्रीय मंच पे, राष्ट्रीय मंच पे, इनसे विधानसभा के, विधान परिषद के एक बटा छः सीटें भरी जाती हैं। इनका प्रतिनिधित्व बहुत महत्वपूर्ण होता है विधान परिषद में, क्योंकि ये अपने अपने क्षेत्रों की समस्याओं, अपने अपने क्षेत्रों की आवश्यकताओं, अपने अपने क्षेत्रों से जुड़े हुए लोगों की इच्छाओं को व्यक्त करते हैं, सरकार तक वे बात पहुंचाते हैं और इस प्रकार इन विभिन्न विधाओं के विकास में, राज्य में ये नामित सदस्यों की बहुत महत्वपूर्ण भूमिका होती है। और ये सदस्य किनके द्वारा मनोनीत होते हैं? राज्यपाल द्वारा। वैसे ही जैसे राज्यसभा के 12 सदस्यों का मनोनयन कौन करता है? राष्ट्रपति। तो यहाँ पर एक बटा छह सदस्यों का चयन राज्यपाल करते हैं। हाँ, नाम मात्र के लिए राज्यपाल करते हैं। सच्चाई तो ये है कि मुख्यमंत्री और उनका मंत्रिमंडल ये तय करता है कि कौन लोगों को नामित करना हो और उनकी सूची फिर राज्यपाल को भेज दी जाती है, जिसे वे स्वीकार करने के लिए बाध्य हैं। विधान परिषद के सदस्यों की योग्यताओं की बात करें तो पहला, भारत का नागरिक। दूसरा, जैसे राज्यसभा में न्यूनतम आयु 30 वर्ष, ऐसे विधान परिषद की न्यूनतम आयु 30 वर्ष। तीसरा, किसी लाभ के पद पर ना हो, कोई सरकारी नौकरी में ना हो। चौथा, संबंधित राज्य का निवासी हो। याद करेंगे, जब राज्यसभा की योग्यता की बात की थी मैंने, तो मैंने बताया था कि उन्नीस सौ इक्यावन के अधिनियम के तहत राज्यसभा की सदस्यता के बल के लिए उस राज्य का निवासी होना अनिवार्य है जहां से आप सदस्य बनना चाह रहे हो।
लेकिन बाद में संशोधन हुआ 2003 में और उस संशोधन के तहत निवासी होने की जो पात्रता थी वह हटा दी गई राज्यसभा के मामले में। अब वह बस देश का नागरिक हो और भारत का स्थायी निवासी हो, इतना ज़रूरी है। ज़रूरी नहीं कि उस राज्य का हो जहाँ से उसका चयन होना है, लेकिन विधान परिषद के मामले में आवश्यक है कि वह उस राज्य का निवासी हो। और पांचवी आवश्यकता है संसद द्वारा समय समय पर पारित निर्धारित अन्य अर्हताओं, अन्य योग्यताएँ वे रखता हो। लोकसभा और राज्यसभा के अंतर को बताते हुए मैंने एक बहुत बड़ी बात, बहुत महत्वपूर्ण बिंदु बताया था और वह था जहाँ लोकसभा भंग होती है, राज्यसभा स्थायी है, वह कभी पूर्ण रूपेण भंग नहीं हो सकती। यही स्थिति विधान परिषद की भी है। विधान परिषद भी राज्य में स्थायी सदन है, वह निरंतरता, सततता का परिचायक है। इसके सदस्यों का चुनाव भी छह वर्ष के लिए होता है। इसके सदस्य भी एक तिहाई हर दो वर्ष में अवकाश ग्रहण करते हैं और उनके स्थान पर नए सदस्य लिए जाते हैं। तो कमोबेश वही स्थिति ही जो राज्यसभा की है हर मामले में। कोरम विधानसभा की बैठक के लिए जरूरी है कि 10 सदस्य हों या कुल सदस्यों का एक बटा दस। दो शर्तें दी हैं क्योंकि कई जगह विधानसभा, विधान परिषद के सदस्यों की संख्या कम निर्धारित की गई है, जैसा हमने उस सूची में देखा। तो ऐसी स्थिति में दो तरह की शर्तें, या तो कम से कम 10 सदस्य रहें या कुल निर्धारित संख्या का एक बटा दस लोग रहें, तब ही विधान परिषद का उस दिन का संचालन होता है। इसके प्रमुख पदाधिकारी कौन? सभापति, चेयरमैन, जैसे राज्यसभा में एस और उपसभापति, डेप्यूटी चेयरमैन। इन दोनों का चयन कहाँ से होता है? राज्यसभा के चेयरमैन तो वही होते हैं जो उपराष्ट्रपति चुने जाते हैं पदेन, लेकिन राज्य की स्थिति में ऐसा नहीं है। राज्य की स्थिति में थोड़ा अंतर है। दोनों ही का निर्वाचन विधान परिषद के सदस्य अपने बीच से करते हैं, अपने ही बीच से दोनों का निर्वाचन होता है। और इसके अलावा चौदह दिन पूर्व की सूचना आवश्यक है पद से हटाने के लिए, जैसा राज्यसभा में आवश्यक है डिप्टी चेयरमैन को हटाने के लिए। विधान परिषद के चेयरमैन वाइस चेयरमैन की शक्तियाँ वही हैं जो विधानसभा के अध्यक्ष और उपाध्यक्ष की हैं।
सभापति और उपसभापति, इनका वेतन विधान मंडल निर्धारित करता है। तो इस प्रकार विधान परिषद के बारे में आपको पूरी जानकारी मिल गई। गठन से लेकर सदस्य संख्या, निर्वाचन, निर्वाचन शैली, उसके बाद उनकी योग्यताएँ, फिर कार्यकाल, कोरम और अंत में पदाधिकारी। अब हम आते हैं संभवतः सबसे महत्वपूर्ण बिंदु पर इस अध्याय के। ये अध्याय का नाम है विधायिका। विधायिका अर्थात कानून बनाने का कार्य। हमने ये तो पढ़ लिया कानून कौन बनाता है, हमने ये पढ़ लिया कि कानून बनाने में कौन-कौन सी संस्थाएँ या व्यक्ति या ये सब जुड़े रहते हैं। अब हमें जानना है कि कानून बनता कैसे है, प्रारंभ से लेके अंत तक कितने पायदानों से इस प्रक्रिया को गुजरना पड़ता है, तब जाकर एक प्रस्ताव जो है वो अंत में कानून का रूप लेता है। प्रारंभ में जो प्रस्ताव है वह अंत में कानून का रूप लेता है, उस बीच वह कितनी प्रक्रियाओं से गुजरता है इसे अब समझना जरूरी है। दूसरे शब्दों में, संसद कानून कैसे बनाती है, विधान मंडल कानून कैसे बनाती है, दोनों के उत्तर लगभग एक ही होंगे। विधि निर्माण की प्रक्रिया और लॉ मेकिंग प्रोसीजर, विधि निर्माण की प्रक्रिया या कानून बनाने की प्रक्रिया, इस पर अब हम अध्ययन करेंगे। और जब इसकी बात करते हैं तो अनुच्छेद 122 का जिक्र आता है। अनुच्छेद 122 संविधान निर्माण की प्रक्रिया से उसका संबंध है। मैंने आपको पूर्व में बताया था संघ सूची, उसके बाद समवर्ती सूची, उसके बाद राज्य सूची और फिर अपशिष्ट विषयों की सूची, यानी बचे हुए विषय। चार सूचियों के बारे में विस्तार से बताया था। यहाँ पर उन सूचियों का जिक्र करना बहुत आवश्यक है जब कानूनी प्रक्रिया की बात हो रही है। अनुच्छेद 122 में प्रक्रिया का जिक्र है, लेकिन इस प्रक्रिया की शुरुआत होती है अनुच्छेद 107 से, अर्थात लगभग 15 अनुच्छेद प्रक्रियाओं पर दिए हुए हैं, कानूनी संबंधी प्रक्रिया पर, जो विधायिका का सबसे महत्वपूर्ण कार्य है। तो कानून कैसे बनते हैं, चलिए देखें। पहले जो प्रस्ताव होता है, उसे हम विधेयक कहते हैं। क्या कहते हैं? विधेयक। जो विधि बनने जा रहा है, जो कानून बनने जा रहा है, तो हम क्या कहते हैं उसे? विधेयक। विधेयक के दो प्रकार, जिसका ज़िक्र मैं पूर्व में कर चुका हूँ, एक तो साधारण विधेयक और दूसरा वित्त विधेयक। वित्त विधेयक क्या है? जिनका संबंध पैसे से है, कर या आय व्यय के बारे में जिसमें हो, जिस विधेयक में, जिस प्रस्ताव में कर संबंधी बात हो, आय व्यय संबंधी बात हो, आर्थिक बातें हो, पैसे संबंधी, <coughs> उसे हम कहते हैं वित्त विधेयक। दो भागों में पहला भाग कहलाता है सरकारी विधेयक और दूसरा कहलाएगा गैर सरकारी या प्राइवेट या निजी। एक सरकारी, दूसरा निजी। चलिए हम शुरू में बात करते हैं साधारण विधेयक के बारे में, क्योंकि अधिकतर विधेयक साधारण विधेयक की श्रेणी में आते हैं और इनके बारे में वैसे भी पूर्व में काफ़ी विस्तार से अध्ययन हो चुका है, लेकिन यहाँ पर कानून बनाने की प्रक्रिया में कैसे ये आगे बढ़ते हैं विधेयक, इस पर हम समझ रहे हैं, समझने की कोशिश करेंगे। साधारण विधेयक जो है वह कहलाता है जो वित्त से जिसका कोई ताल्लुकात नहीं, और दो प्रकार के, सरकारी और गैर सरकारी। सरकारी विधेयक वे विधेयक हैं जिसे मंत्री प्रस्तुत करते हैं, और मंत्री प्रस्तुत करते हैं का अर्थ है जिसे सरकार प्रस्तुत करती है, क्योंकि मंत्री जब विधेयक प्रस्तुत करता है कोई प्रस्ताव कानून बनाने के लिए, तो वो अपने आप एक दिन अचानक ऐसा प्रस्ताव ला के सामने नहीं रखता। उस सदन में रखने के पहले मंत्री को उस प्रस्ताव को लेकर बड़ा लंबा कार्य करना पड़ता है। अधिकारियों से बातचीत, लोगों से ओपिनियन, उसके बाद उसे ड्राफ्ट करना, अन्य देशों के अनुभव आदि आदि का निचोड़, तब जाके एक प्रस्ताव बनता है। और यदि मंत्री समझता है कि हाँ यह प्रस्ताव उचित है, तब वह मंत्रिमंडल के सामने रखेगा, मंत्री परिषद के सामने नहीं, मंत्रिमंडल के सामने, जिसे कैबिनेट कहते हैं, जिसमें केवल विभागों के सर्वोच्च मंत्री रहते हैं। स्वतंत्र प्रभार के मंत्री भी इसमें नहीं रहते, केवल पहली श्रेणी के मंत्री रहते हैं मंत्रिमंडल में।
मंत्रिमंडल के सामने इसे रखेंगे। यदि मंत्रिमंडल इस पर सहमत है या मंत्रिमंडल कुछ सुझाव और जोड़ना चाहता है तो उसको जोड़ने के बाद, अंततः सहमति मिलने के बाद, तब जाकर फिर मंत्री उसे सदन के पटल पर रखता है। अर्थात सदन के पटल पर रखने में कुछ नहीं तो पाँच छः माह लग जाते हैं उसके पहले। और ऐसा विधेयक जो मंत्री रखता हो वह सरकारी विधेयक कहलाता है, क्योंकि उसमें सरकार का हाथ है, सरकार की इच्छा है। और दूसरा है गैर सरकारी विधेयक, जो अन्य सांसदों द्वारा प्रस्तुत किया जाता है, मंत्रिपरिषद के सदस्यों द्वारा नहीं, अन्य सांसदों द्वारा। ये तो हुई पहली बात। दूसरी बात, साधारण विधेयक जो है वह किसी भी सदन में पहले प्रस्तुत किया जा सकता है। जरूरी नहीं है कि वह केवल लोकसभा में पहले जाए, जरूरी नहीं है कि साधारण विधेयक को राज्यसभा में ही पेश किया जाए पहले, नहीं, जहां पे भी कन्वीनियंट होगा, सुविधा की दृष्टि से ध्यान रखते हुए उसे किसी भी सदन में पहले प्रस्तुत किया जा सकता है। अब ये मंत्रिमंडल की सहमति अनुमति के बाद ये एक सदन में पेश होता है विधेयक मंत्री के द्वारा। अब आगे क्या होता है, अब कानून बनने की प्रक्रिया में कैसे बढ़ता है?